तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हैं उन सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा मैं, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी ने रेगुलरली वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है, लेकिन हम सात दिनों से गायब थे, तो इसीलिए आप सभी लोगों से माफ़ी चाहता हूँ दिल से। और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखें लेकिन हमारे वीडियोस रेगुलर देखते हैं और कमेंट करते हैं और लाइक करते हैं, उनसे भी माफ़ी मांगता हूँ। तो फ्रेंड्स आप माफ़ कर देना मुझे, वादा करता हूं कि आइंदा से ऐसे नहीं होगा, रेगुलरली आपको वीडियोस मिलते रहेंगे और ईवी न्यूज़ के भी अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे रेगुलरली। इसके साथ साथ छोटा सा अनाउंसमेंट भी करना चाहता हूं फ्रेंड्स, यूट्यूब शॉर्ट का एक सेपरेट चैनल ओपन करे हैं और साथ ही साथ Instagram पे भी हम आ चुके हैं, तो दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां पे भी जाके आपका प्यार और सपोर्ट दिखा देना फ्रेंड्स। अगर हम इस वीडियो की बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको नई एक electric Auto Rickshaw के बारे में हम इस वीडियो के अंदर जानकारी लेंगे, जो काफ़ी unique design और काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ मार्केट में आने वाली है, जो कि डेंडेरा के Otua के बारे में हम इस वीडियो में सब कुछ जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करना तो नहीं भूलूंगा, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, कुछ बोलना चाहते हैं, कहना चाहते हैं, बताना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर डंडेरा कंपनी के बारे में अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स इस कंपनी को स्थित बजाज और कनव मणिचंदन दोनों ने मिलके डंडेरा टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड नाम से 2020 के अंदर गुरुगांव हरियाणा के अंदर इन्होंने startup शुरू किया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इन्होंने इनके कंपनी की तरफ से पहला प्रोडक्ट थ्री व्हीलर्स के अंदर लॉन्च किए हैं फ्रेंड्स, जो Electric Auto Rickshaw है Otua नाम से। इस Auto Rickshaw का स्पेसिफिकेशन के बारे में इस कंपनी ने कहीं पे भी रिवील नहीं की है, लेकिन इस वीडियो में इस Auto Rickshaw और इस कंपनी के बारे में बताने का मकसद यही है कि फ्रेंड्स काफी सालों से हम Auto Rickshaw देख रहे हैं तो एक ही डिजाइन में देखेंगे, डिफरेंट डिफरेंट कंपनी होंगे फिर भी आपको डिजाइन तो एक ही देखने को मिलता है। रिसेंटली काफी सारे Electric Auto Rickshaw के Startups भी निकल के आ रहे हैं, लेकिन डिजाइन के मामले में सभी एक ही डिजाइन लेके आ रहे हैं। महिंद्रा की बात की जाए तो काफी थोड़ा सा चेंजेस करने के लिए कोशिश किए हैं, लेकिन वहां पे मेटल की बॉडी आपको नहीं देखने को मिलती है, हार्ड प्लास्टिक के साथ मिलती है, जो कि रिपेयर अगर कहीं पे कुछ भी हादसा हो गया तो रिपेयर होने में काफ़ी दिक्कत हो सकती है। लेकिन कुछ हद तक ये जो startup है इसका जो Auto Rickshaw है आपको देखने में काफ़ी यूनिक देखने को मिलता है। कुछ इनके डिजाइन यहाँ पे आपको डिस्प्ले के ऊपर दिखाने की कोशिश करूंगा, देख सकते हैं आप, एक काफ़ी यूनिक तरीके से इन्होंने डिजाइन किए हैं थ्री व्हीलर के अंदर। अगर डिजाइन के मामले में अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स इनके साथ साथ जो ईटो मोटर्स के डिजाइन है वो भी काफ़ी चेंजेस लेके आए हैं इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स के अंदर। और इसके अलावा बहुत कम कंपनीज है जो कि Electric Auto Rickshaw के अंदर डिजाइन्स के मामले में चेंज लेके आए। और इसके अलावा इस Auto Rickshaw के अंदर आपको डिफरेंट वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि पैसेंजर हो गया, उसके अंदर भी आपको मॉडल मिल जाता है, और साथ ही साथ कार्गो भी हो गया, और फुल बॉडी का भी आपको यहाँ पे डिजाइन देखने को मिलता है। और साथ ही साथ जो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप यहाँ से इनके कंपनी से परचेज कर सकते हैं। अगर हम इस Auto Rickshaw की रेंज की बात की जाए तो फ्रेंड्स 165 किलोमीटर का रेंज आपको देखने को मिलता है। और साथ ही साथ यहाँ पे एक यूनिक बात यह है कि इसके अंदर आपको कार्गो की कैपेसिटी 1 टन की मिल जाती है। फ्रेंड्स जब हम थ्री व्हीलर के ऊपर इतना वेट डालते हैं तो हमारे जो Auto Rickshaw है वो स्किड होने के या टिल्ट होने के यानी फिसल जाने की ज़्यादा डर रहता है हमें। तो इसके लिए इन्होंने एंटी टिल्ट टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है। इस टेक्नोलॉजी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है फ्रेंड्स। जब हमारे Auto Rickshaw ज़्यादा लोड डालते हैं तो कहीं पे चढ़ाव पे या वन साइड आपको चढ़ाव रहता है, दूसरी तरफ आपको नीचे हो जाता है, तो यहाँ पे स्किड होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं आपके Auto Rickshaw के। तो यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी काम आ जाती है। लगभग आप कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंट जो सस्पेंशन होता है सेम एज इट इज़ काम करता है। जैसे कि इंडिपेंडेंट सस्पेंशन के आपको वन साइड आपका जो टायर हाइट हो जाता है और दूसरी तरफ नीचे हो जाता है, तो यहाँ पे सस्पेंशन जो है इंडिपेंडेंस होते हैं, तो लगभग आपके Auto Rickshaw में जितना भी वेट है तो सेम वेट डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है दोनों सस्पेंशन के ऊपर। अगर आप इंडिपेंडेंट सस्पेंशन नहीं है तो आपको ऐसा लोड ढलनाव होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। और ये इस, इस टेक्नोलॉजी भी सेम आपको उसी तरह से काम आने वाली है फ्रेंड्स। और इस ऑटो के रिक्शा के अंदर यही खास बात है कि ये 1 टन लोडिंग कैपेसिटी के साथ आ रही है, जो अभी तक मार्केट में नहीं है, लेकिन इन्होंने भी अभी तक मार्केट में अवेलेबल नहीं किया है। बस इन्होंने एक prototype बनाया हुआ है, इसके अलावा कुछ भी नहीं किए हैं, बस इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। शायद इन्होंने अगले साल तक लॉन्च कर सकते हैं मार्केट के अंदर। इसके अलावा आप अगर इस Auto Rickshaw में इंटरेस्ट है आपको और अभी तक Electric Auto Rickshaw नहीं खरीदे हैं तो कुछ दिन वेट कर दीजिए, काफ़ी अच्छे Auto Rickshaw लॉन्च होने वाले हैं। जैसे कि ओमेगा का रेज प्लस रैपिड का सेकंड वर्जन आ रहा है जो मार्केट के अंदर बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है, तो उसके लिए भी आप वेट कर सकते हैं। ये तो अभी prototype बना रहे हैं कंपनी। इन्होंने रिसेंटली जो shark tank india होता है ना शो, जो सोनी पे आता है, वहाँ पे 1 करोड़ का इन्वेस्टमेंट, मैं तो कहूँगा इन्वेस्टमेंट नहीं है, वो खर्चा लिया हुआ है, जो डेप्थ मिला है इनको 1 करोड़ का, उस डेप्थ से इन्होंने देखना यह होगा कि मार्केट के अंदर कितना बदलाव लेके आ सकते हैं इस डिज़ाइन के साथ और इस रेंज और इस लोडिंग कैपेसिटी के साथ। और इसके साथ साथ हम देखना यह है कि इसके अंदर स्पेसिफिकेशन क्या होंगे, जैसे कि आपको बैटरी क्या मिलेगी, इसके अलावा Extra Features क्या मिलेंगे हमें और बेसिक फीचर्स क्या मिलेंगे, ये सब के जानकारी हमको मिलना बाकी है। तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस Auto Rickshaw या दूसरे कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलना चाहिए तो नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको क्लिक कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को मत भूल जाना, क्योंकि वो आपको नोटिफिकेशन देता रहेगा रेगुलरली। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। इस Auto Rickshaw के बारे में ज़्यादा स्पेसिफिकेशन कहीं पे भी कंपनी ने नहीं बताया, तो कुछ डिज़ाइन के मामले में आपको बताना चाह रहा था और साथ ही साथ कुछ Electric Auto Rickshaw नया मार्केट में आ रहा है तो उसके बारे में आपको अपडेट कराना चाह रहा था, उसलिए वीडियो बनाए। और साथ ही साथ एक बड़ी दिक्कत यहाँ पे ये है कि जो दिंडोरा आप सीरीज अगर देखे हो तो दिंडोरा और ये दिंडोरा, अरे यार इतना कंफ्यूज हो जा रहा है कि मैं इसको प्रैक्टिस करने में ही एक घंटा हो गया मेरे को। दिंडोरा, दिंडोरा, डंडेरा इसका कंपनी का नाम है और दिंडोरा आसान दिख रहा है। दिंडोरा वेब सीरीज जो यूट्यूब सीरीज बनाया हुए हैं भुवन बाम सर ने, तो दोनों में बहुत कंफ्यूज बना हुआ है मेरे को। तो वैसे आप भी कंफ्यूज हो रहे हैं तो नीचे कमेंट कर देना और साथ ही साथ वीडियो को इतना दूर देखें तो लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मिलते रहेंगे हम अगली वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.